उत्तर परदेश की मित्र पुलिस की गुंड़ई का एक और शर्बनाब वीडियो आया है सामने आप देख लिजे खुद ही देख लिजे कि किस तरीके से दिन दहाले बर्दी पहनी वे चपाई नफ्री नशे में चूर है और जिस मों लेंगो किराय से मकान में रहता है बहां के लोगों को बहुत गंदी गल्या दे रहा है ये गल्या इथनी गंदी हैं कि हम आपको सुनबा नहीं सकते सिर्फ आपको वीडियो दिखा सकते हैं किया सिपाई है टीकम राम जो कि यहाँ पर एक किरायफ के मकान में रहता है सिपाही नशे में ठूर है और सदर कोटपाली छित में भाईपा बिधाय संजय गंगवार की बहन के घर के पास एक सड़क वापुलिया का दिर्माल नगरपाली का द्वारा एक ठेक डादर द्वारा चित कराया जा रहा है सिपाही सीकप सिंग इसी कालुनी में ओपर कास के मकान में किराय पर रहता है और उसका इसी निम्रादीन मकान के सामने से निकलना बैटना होता है चिपाही दोजाना यहां से निकलते प्रफ यहां के लोगों को और काम कर रहे मज़ूरों को के साथ बहुत भड़ी और गंदी कालियें सुनाता है और उसे अभस्ता करता है बर्दिक रुस्ते में भूल जाता है कि यह भी एक इंसान है और इसके उपर भी कोई और है और कानून कड़ा इसको विल्कुल भी नहीं रहा है इसकी हरकतों से तंग आकर आज जाकर आज कालोनी के निवास्तों ने इसके ये बाद वीडियो बना लिए और इस वीडियो को बाइरल कर गिया है हम आपको वीडियो दिखा रहे हैं लेकिन इतनी गंदी गालिया हैं कि हम उन गालियों पाको सुनबा नहीं सकते अब देखना ये है कि योगी सरकार इस तपाही को लेकर जाकरेगी आईए यहां के लोगों से थोड़ी सी बात शुनते हैं कि अधिया आप बताओ ने नी मेरा बन रहा है अब उस्ते वो रोड बना रहा है उस्ते एंड मेंड बोलने की क्या जरूए अगर ने एक मेंड एक मेंड एक मेंड वह एक मेंड भाइब लेकन हम तो इन ओर कर देंगे अब बना रहा है नहीं रोड बना रहा है नहीं जोड़ा थोड़ा सव नहीं जाने यह अना वश्यक आप सेलग भाइब किसे दन्यादा मेरे भाई मैं यह नहीं कह रहा हूँ है आप जोड़ो लेकिन कमसेकं बात को समझो तो आप की सहुलियत के लिए रोड बन रही है यह आप के सहुलियत के लिए रोड बन रही है यह अज़ग लेकित जातो अचल आ रही है